किसने सोचा था कि आज से 19 साल पहले 31 साल की उमर में मौडलिंग से फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखने वाला लड़का आज 40 से जादा फिल्मों में as an actor और 12 फिल्मों में as a producer काम कर चुका होगा जिसमें से एक फिल्म के लिए उसे national award भी मिलेगा जिस वक्त जॉन एब्राहाम ने फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू किया था उस वक्त किसी outsider के लिए अपनी पैचान बनाना बहुत मुश्किल होता था उनसे पहले कई सालों तक सिर्फ शारुक कान और अक्षे कुमार ही outsider थे उनके होने के बहुजूद भी अपनी पैचान पायत है और ये बहुत बड़ी बात है इस वीडियो के जरिये हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्यूं आखिर 20 साल बाद भी relevant है जॉन जॉन की फिल्मों की चॉइस देखी जाए तो वो बहुत इंट्रेस्टिंग रही है उनके करियर की पहली ही फिल्म जिसम काफी offbeat थी जो कि किसी भी actor के लिए risk था बट उसके बाद आई साल 24 में धूम जिसमें से उन्होंने एक villain का रोल लिभाया इस फिल्म ने ना सिर्फ जॉन को fame दिया बलकि धूम franchise को भी एक hero centric film से हटा कर एक villain centric बनाया फिल्म ने box office पर आग लगा दी और जॉन ने अपने अंदाज से लोगों का दिल जीत लिया और खुद को एक commercial successful actor की रोप में establish किया इतनी जबदस success होने के बाद कोई दूसरा actor होता तो वो आगे सिफ commercial movies ही करता लेकिन यही बात John को बाकी actors से अलग बनाती है उन्होंने अपने filmी career में commercial masala films और content driven films की बीच में हमेशा एक balance बनाया रखा चाहे वो Kabul Express जैसी documentary style film हो या no smoking जैसी offbeat film या फिर गरम masala जैसी comedy masala film या दोस्ताना जैसी risky film हो या New York जैसी hard hitting film ये सभी choices John को बाकी actors से काफी अलग रखती है John वो actor है जो की इंडिया में bodybuilding और bikes का craze के flag bearer माने जाते है उन्ही के inspiration से youngsters को भी bodybuilding और bikes के प्यार हुआ and it is a big thing to create such a cultural change in a country like India लेकिन उसके बाद भी John ने ऐसी फिल्मों में भी काम किया जो society के लिए in general and cinema के लिए in particular important थी producer बनने के बाद भी उन्होंने बहुत interesting और content rich फिल्मों को produce किया है उस time जहां उन्हें विक्नी डोनर जैसे subject में भी act करने का मौका मिला वहाँ उन्होंने ये बैथर समझा कि आयश्मान कुराना is a better choice for the film ये दिखाता है कि उनकी फिल्मों के लेके समझ कितनी दूर की है फिर चाहे वो madras cafe जैसी thriller movie हो या फिर परवान हो इन सभी फिल्मों ने ये proof किया कि John is a good actor but a better producer वो अब content से भरी industry मल्यालम में भी कदम रख रहे है by backing the film Mike वो कभी भी फिल्मों में risk लेने से पीछे नहीं हटे और उनकी हाली में release हुई film attack साइफर जॉर्णर की है ये जॉर्णर इंडिन इंडेस्ट्री में बहुत कम touch हुआ है चाहे वो Mumbai का prestigious college से MBA करना हो या modeling की दुनिया में अपना नाम बनाना हो या फिर filmी दुनिया में दूसरों से हटके अपना रास्ता बनाना हो John ने हमेशा ही सबको inspire किया है और दुनिया में ये दिखाया है कि with time वो खुद कितना evolve कर चुके है और audience के mood को सही पैचान सकते है जिस वज़ा से वो आज भी Bollywood के top A actors में से एक है क्या आप मेरे pointer से सहमत है या नहीं अगर वीडियो पसंद आया हो तो like a button ज़रूर दबाईए और दूसरों के साथ share कीजे हम Quora और Twitter पर भी अब movie related content डाल रहे है बहाँ पर भी अपना support जरूर दीजेगा चैनल को subscribe करना ना मूलीगा फिर मिलते हैं अगले वीडियो में